Hello everyone, welcome to my channel. So इस video में हम बात करने वाले हैं YELLOW fungus के बारे में। कोरोना संक्रमण, black fungus और white fungus से अभी राहत मिली भी नहीं थी कि YELLOW fungus नाम के एक नए खतरे ने दस्तक दे दी है। सबसे पहले YELLOW fungus के पहले मरीज़ की जो पुष्टि हुई है वो गाज़ियाबाद में हुई है। अब ये YELLOW fungus है क्या? तो डॉक्टरों के अनुसार ये YELLOW fungus जो है छिपकली और गिरगिट जैसे जीवों में पाया जाता है। इतना ही नहीं, ये रेप्टाइल्स का Fungus होता है और ये जिस भी रेप्टाइल्स को अगर हो गया तो वो रेप्टाइल्स ज़िंदा नहीं बचता है। इसलिए ये बहुत ही ज़्यादा खतरनाक और जानलेवा माना जा रहा है। वाइट और black fungus से भी ज़्यादा खतरनाक YELLOW fungus हो गया है। YELLOW fungus जनरली रेप्टाइल्स में देखने को मिलता है। ये Fungus पहली बार किसी इंसान में देखने को मिला है। डॉक्टरों के अनुसार YELLOW fungus जो है ये गंदगी के कारण होता है। यह Fungus सामान्य रूप से ज़मीन पर पाया जाता है, जिससे छिपकली और गिरगिट जैसे जो भी जीव होते हैं उनकी रोग निरोधक क्षमता जो होती है कम हो जाती है जब ये YELLOW fungus के कांटेक्ट में आते हैं, जिससे क्या होता है ये उनकी बॉडी पे असर करता है और धीरे धीरे रेप्टाइल्स की बॉडी को कमज़ोर कर देता है और उनके लिए जानलेवा भी साबित हो सकता है। अब ये बहुत बड़ी बात हो गई कि जो YELLOW fungus रेप्टाइल्स पर अटैक करता था वो Fungus इंसानों में देखने को मिला है। डॉक्टरों का अनुमान है कि कोरोना के कारण इंसानों की इम्यूनिटी जो है वो बहुत ही वीक होते जा रही है, इसलिए यह Fungus उन्हें चपेट में ले रहा है। YELLOW fungus जो है एक तरह का म्यूकस सेप्टिकस होता है, इंसान के शरीर में घाव बना देता है और इस घाव को हील करने में बहुत समय लग जाता है। सेप्टिसीमिया पैदा कर सकता है, यहाँ तक कि सारे ऑर्गन डैमेज कर सकता है। YELLOW fungus के जो सिम्टम्स हैं, उनके जो लक्षण सामने आ रहे हैं वो हैं नाक का बंद हो जाना, शरीर के अंगों का सुन्न हो जाना, बॉडी पेन होना, शरीर में अत्यधिक कमजोरी महसूस करना, हार्ट रेट का बढ़ जाना, भूख ना लगना, शरीर में घाव का बन जाना और उन घाव से मवाद बहना। ये सब लक्षण जो है YELLOW fungus के देखने को मिल रहे हैं।
इन Fungus के अटैक से बचने के लिए खुद प्रिकॉशंस कुछ हम ले सकते हैं, क्योंकि कहते हैं ना कि अपनी सुरक्षा अपने हाथ में। जैसे कि घर के आसपास की साफ़ सफाई का ध्यान रख सकते हैं।
स्पेशली वो पेशेंट जो कि अभी अभी कोरोना से ठीक हुए हैं वो अपने हाइजीन का खास ध्यान रखें, क्योंकि उनकी इम्यूनिटी बहुत ही कमज़ोर हो जाती है। घर पर नमी ना होने दें, क्योंकि Fungus और bacteria जो है उसी जगह पर ज़्यादा एक्टिव होते हैं जहां नमी होती है। हो सके तो घर की नमी नापने के लिए डिवाइस रख ले या यंत्र रख ले, क्योंकि घर में 30 से 40 फीसदी से ज़्यादा नमी जो होती है वो ख़तरनाक हो सकती है। अपनी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग रखें, हेल्दी डाइट लें, ताज़ा खाना खाएं, बासी या ख़राब खाने का प्रयोग ना करें। जा जितना ज़्यादा हो सके उतना पानी पिए और ये भी ध्यान रखें कि पानी पॉल्यूटेड ना हो, फिल्टर्ड पानी आप यूज़ करें या फिर वार्म वाटर यूज़ करें।